Dear students, welcome to AEC Plus powered by Advanced Engineering Classes. मैं राम मनोहर आप सभी का स्वागत कर रहा हूं reasoning के इस सेशन पर। जी हां दोस्तों, आज के सेशन में हम लोग सीखने वाले हैं direction and distance के previous year questions plus updated questions. तो लास्ट क्लास में दोस्तों हम लोगों ने direction and distance का बेसिक सीखा था, टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस सीखे थे कि कितने वैरायटीज के क्वेश्चंस हैं, हर कैटेगरी को बांटकर हमने उस पर क्वेश्चन सॉल्व किया। और मैंने आपको जितना भी बेसिक है direction and distance के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए जितना भी बेसिक है सारे बेसिक पॉइंट को अच्छे से क्लियर किया। ठीक, तो सभी विद्यार्थी I hope उस वीडियो को अच्छे से देख लिया होगा, समझ लिया होगा। और आज की क्लास में हम direction and distance के और भी क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, वो क्वेश्चन अपडेटेड क्वेश्चंस, ठीक है, और इसके साथ साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी लिए गए हैं। तो चलिए बिल्कुल भी ज्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं, सेशन को शुरू करते हैं direction distance, और ये आपका रहेगा लेक्चर थर्ड। ओके, तो direction distance, तो जैसा मैंने आपसे कहा था दोस्तों कि कोई भी थ्योरी आपको देखने को मिले, कोई भी थ्योरी आपको पढ़ने को मिले, इस थ्योरी को पढ़कर जो बच्चा परफेक्ट डायग्राम बना पा रहा है, परफेक्ट डायग्राम, ठीक, परफेक्ट डायग्राम बन पा रहा है, तो सारे के सारे क्वेश्चंस आपके आसान होते चले जाएंगे। मैंने पहली क्लास में ही बेसिक क्लास में बता दिया था, थ्योरी पढ़कर परफेक्ट डायग्राम बन गया, 70 से 80% direction distance हो गया। रिमेनिंग जो 20-30% रह गए कि डिस्टेंस कैसे फाइंड करते हैं, पाइथागोरस कैसे फाइंड करते हैं, कैसे उसको अप्लाई करते हैं, ठीक है। चलिए तो आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सबसे पहले अच्छे से रीड कर लेंगे, कोई जल्दीबाजी नहीं, आराम से रीड करेंगे, समझेंगे, एक डायग्राम बनाएंगे और डायग्राम से जो भी फिर क्वेश्चन पूछ रहा है यहाँ पर कि दौलत राम का घर बाजार से किस दिशा में है, ठीक है, लास्ट में पूछा जा रहा है which direction Daulat Ram homes located from market, ठीक है, मार्केट से देखना है। तो लैंग्वेज जरा ध्यान से पढ़ते हैं। दौलत राम साइकिल पे अपने घर से बाजार की ओर जा रहा है, ठीक है, Daulat Ram from the his bicycle from his house toward the market, 300 metre वो जाएगा, ठीक है। दौलत राम जो है 300 मीटर वो ट्रेवल कर रहा है, दक्षिण पश्चिम दिशा में ट्रेवल कर रहा है। फिर उसके बाद 135 डिग्री एंगल पर लेफ्ट टर्न हुआ और 100 मीटर चलकर स्टॉप, बाजार पहुंच गया, ठीक। He was moving south west, then इसके बाद वो लेफ्ट टर्न हुआ 135 डिग्री एंगल बनाते हुए 100 मीटर जैसे ही हुआ तो वो मार्केट पहुंच गया, ठीक है। उसका फ्रेंड यहीं पर है मार्केट पर। अब कहता है तो ध्यान रखिएगा यहां पर मार्केट, ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये हो जाएगा मार्केट, ठीक। मोरल ऑफ द स्टोरी, कोई दौलत राम है वो साउथ वेस्ट डायरेक्शन में ट्रेवल करेगा, ठीक है, 300 मीटर, देन टर्न लेगा 135 डिग्री रोटेशन, वो भी एंटी क्लॉकवाइज वाला, और वहां से फिर वो ट्रेवल करेगा 100 मीटर, और 100 मीटर ट्रेवल करने के बाद मार्केट पहुंच जाएगा। टू द पॉइंट। चलिए पहले इतना बना लेते हैं। तो मैंने आपको बताया एक छोटा सा पॉइंट ऐसे बना लीजिए, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। धीरे धीरे प्रैक्टिस हो जाएगा तो आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी, सारे दिशाएं क्लियर हो जाएंगी। कहता है साउथ वेस्ट, तो दोस्तों साउथ वेस्ट ये दिख रहा है पूरा, तो इस तरीके से वो ट्रेवल कर गया होगा 300 मीटर। अब जैसे ही 300 मीटर कंप्लीट हो, फिर से यहां पर बना लीजिए ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। अब यहां पर ध्यान देने वाली बात है 135 का एंगल। तो बेसिक क्लास में मैंने बताया था कि कभी भी 135 डिग्री 135 डिग्री रोटेट करने को बोले तो 90 डिग्री प्लस 45 डिग्री, 90 डिग्री प्लस 45 डिग्री का रोटेशन। और यहां पर बोला गया है 135 degree travel from his left, 135 degree का कोण बनाते हुए बाईं तरफ, और बाईं तरफ लेफ्ट साइड का रोटेशन कहलाता है एंटी क्लॉकवाइज, राइट साइड का होता है क्लॉकवाइज। ये सारी की सारी बातें बेसिक क्लास में सिखाई जा चुकी हैं। तो चलिए देखिए, इसका फेस यहां है साउथ वेस्ट में, तो क्लॉकवाइज अगर बोलता तो वेस्ट की तरफ जाते और एंटी क्लॉकवाइज या लेफ्ट साइड बोल रहा है तो हम साउथ की तरफ जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, तो यहां से देखिए ये हो जाएगा 45 डिग्री और ये हो जाएगा 90 डिग्री। तो अभी ये जो पर्सन साउथ वेस्ट की ओर देख रहा है 135 डिग्री का रोटेशन लगाए तो आ जाएगा ईस्ट डायरेक्शन की तरफ, ठीक। और ये हो जाएगा पूरा का पूरा 135 डिग्री का रोटेशन, और वो भी लेफ्ट साइड वाला। फाइनली वो हो जाएगा ईस्ट की तरफ। अब ईस्ट की तरफ फेस होने के बाद 100 मीटर उसको ट्रेवल करना है, 100 मीटर। तो 100 मीटर जब वो ट्रेवल करेगा तो अब यही दिक्कत है कि 100 मीटर को मैं एकदम इसके यहां पर यहां पर रोक दूं, 100 मीटर इसको थोड़ा सा और आगे ले जाऊं, 100 मीटर थोड़ा सा और पीछे रोक दूं, 100 मीटर। तो जरा सभी लोग सोचिए इस वीडियो को थोड़ा सा रोक कर कि इस 100 मीटर को तो ध्यान रखिएगा एग्जाम में ऐसे ही कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन, इसलिए मैंने कहा अपडेटेड क्वेश्चन, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन ही सॉल्व करा रहा हूं आज के इस सेशन में, जो आगे एग्जाम में आपको काम आने वाले हैं। अब बच्चा यहीं पर कंफ्यूज हो जाएगा कि भाई इसको 100 मीटर कहां रोके, इसलिए ऑप्शन ओरिएंटेड क्वेश्चन है। तो चलिए देखिए, जब ये 100 मीटर चलेगा तो मार्केट यहां पर भी हो सकता है, यहां पर भी हो सकता है, यहां पर भी हो सकता है, तो मार्केट कहीं पर भी हो सकता है।
अब ये ऑप्शन ओरिएंटेड है, ऑप्शन ओरिएंटेड। चलिए देखिए, कहीं से भी देखिए, अगर मैं मार्केट से देखूं तो उसका स्टार्टिंग पॉइंट ये रहा। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं और मेन डायरेक्शन के हिसाब से दिया गया है। तो मेन डायरेक्शन का मतलब यहीं से इनने कंसीडर किया होगा। मेन डायरेक्शन का मतलब यहीं से कंसीडर, क्योंकि अगर मैं यहां से बोलता तो ये नॉर्थ होता, ये वेस्ट होता, तो नॉर्थ वेस्ट भी हो सकता है। अगर मैं यहां से देखता तो ये नॉर्थ और ये ईस्ट, तो नॉर्थ ईस्ट भी मैं बोल सकता हूं। और यहां से तो भाई क्लियर और क्लियर नॉर्थ, तो तीन आंसर यहां पर बन सकते हैं, इसलिए ये ऑप्शन ओरिएंटेड क्वेश्चन हो जाएगा। ऑप्शन ओरिएंटेड तो कहता है कि भाई मार्केट से आप देखिए दौलत राम का घर बाजार से किस दिशा में दिख रहा है, तो बाजार से नॉर्थ, ये भी ये भी, लेकिन ऑप्शन एक ही टैली कर रहा है नॉर्थ, इसलिए सही जवाब हो जाएगा दोस्तों नॉर्थ। तो ये रहा पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन बड़ी आसानी से हमने सॉल्व किया। हमने क्या किया, पूरी थ्योरी को आसानी से पहले पढ़ा, अच्छे से पढ़ा, फिर उसको देखते हुए हमने एक डायग्राम बनाने की कोशिश की, जो बढ़िया से हमने डायग्राम बना लिया। 135 का रोटेशन हमें पता था, और जब डायग्राम बन गया तो जैसा क्वेश्चन पूछ रहा था उस हिसाब से हमने आंसर दे दिया और वन मार्क्स हमें गेन हो गए। चलिए बढ़ते हैं इसी के साथ अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन फिर से आराम से हमें लैंग्वेज को पढ़ लेना है, समझ लेना है। आइए, तो यहां पर कहता है एक शॉपिंग मॉल में है, ठीक है, शॉपिंग मॉल में काम करने वाला कोई व्यक्ति है, अपनी ट्रॉली से अपनी ट्रॉली को भरकर 50 मीटर पहले वो नॉर्थ की तरफ जाएगा, ठीक है। शॉपिंग मॉल की बात हो रही है, 50 मीटर पहले वो जाएगा नॉर्थ की तरफ। Then turn his left and walk 15 metre. इसके बाद वो साउथ की तरफ टर्न होगा एंड 15 मीटर फिर ट्रेवल करेगा, फिर ईस्ट की तरफ 25 and then turn south and walk 35। Where is now with the reference of starting point. Starting point से कहता है कहां है, ठीक, हिंदी में पूरा आप रीड कर लीजिए। ट्रॉली से 50 मीटर उत्तर की तरफ, फिर वो लेफ्ट की टर्न होता है 15, फिर उसके बाद साउथ की ओर। तो ये पूरा का पूरा डायरेक्शन बेस्ड है। तो थ्योरी पढ़ते चलिए, मैं यहाँ डायग्राम भी बनाते चलता हूं दोस्तों। तो चलिए मान लीजिए एक व्यक्ति है इस तरीके से यहां पर, ठीक है, यहां पर मान लेते हैं ये रहा भाई, यहां से आरंभिक चलना शुरू किया, कहता है 50 मीटर नॉर्थ की ओर चले जाइए, तो ये होता है भाई नॉर्थ डायरेक्शन। नॉर्थ डायरेक्शन हम 50 मीटर चले गए। अब जब फेस नॉर्थ में होगा तो लेफ्ट राइट पता होना चाहिए। तो कहता है कि अब एक काम करो, लेफ्ट टर्न हो जाओ और 15 मीटर और चले जाओ। तो जब फेस नॉर्थ में तो राइट इधर लेफ्ट इधर, तो लेफ्ट टर्न होकर 15 मीटर हम और जाने वाले हैं। तो ये रहा लेफ्ट और 15 मीटर हम और ट्रेवल कर गए। इसके बाद इसका फेस है वेस्ट, तो अगर हमसे बोलेगा राइट तो ऊपर, लेफ्ट तो नीचे। तो आइए देखते हैं, अच्छा लेफ्ट राइट बोला ही नहीं, सीधे बोलता है साउथ, तो साउथ भाई सबको पता है नीचे, और कितना आना है 15, तो यहां से हम साउथ की तरफ आ जाएंगे और ये हो जाएगा 15। इसके बाद अगला पॉइंट है कि 25 मीटर ईस्ट की ओर वो जाएगा, 25।
तो दोस्तों ध्यान रखिए, जैसे ही मैंने इस लाइन को टच किया तो 15, थोड़ा सा और आगे बढ़ जाऊं तो ये हो जाएगा 10, तो ये हो गए 25। इसके बाद इसके बाद साउथ की ओर वो 35 जाएगा, साउथ की ओर वो 35 जाएगा। तो दोस्तों मैंने 50 में 15 तो आ गया था, 35 और जाऊंगा तो बिल्कुल मैं इस स्टार्टिंग पॉइंट के एकदम ईस्ट पर रहूंगा, तो ये हो जाएगा दोस्तों 35 मीटर। आगे बढ़िए और क्या बोलता है कि अब वह अपनी प्रारंभिक स्थिति से, इस स्टार्टिंग पॉइंट से, तो स्टार्टिंग पॉइंट ये रहा, और स्टार्टिंग पॉइंट से अगर देखा जाए तो एकदम ईस्ट डायरेक्शन में है हम। स्टार्टिंग पॉइंट से अगर देखा जाए तो एकदम ईस्ट में है हम, ईस्ट डायरेक्शन, ठीक। तो जरा देखिए ईस्ट वाले दो पॉइंट हैं। अब ये जो डिस्टेंस है इसी के इक्विवेलेंट ये डिस्टेंस होगा 10, तो पूरा का पूरा आंसर है स्टार्टिंग पॉइंट से हम 10 मीटर ईस्ट डायरेक्शन पर हैं। तो ये हो गया दूसरे क्वेश्चन का जवाब। तो दोस्तों हमें कुछ भी नहीं, आसानी से ध्यान से थ्योरी को पढ़ते चले जाना है और वन बाय वन आप ट्रेवल करते चले जाइए, पॉइंट को पढ़ते जाइए, ट्रेवल करते जाइए। फ्री हैंड जैसे ही आ गया कि भाई मैंने कहा थ्योरी पढ़ो, डायग्राम बनाओ, डायग्राम बन गया, क्वेश्चन खत्म। ठीक, आइए बढ़ते हैं इसी के साथ अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कहता है आइए देखते हैं। सेम उसी कॉन्सेप्ट पर, और ये मैं बता दूं ये आपके एसएससी जेई का, एसएससी जेई के ही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, ये चल रहे हैं। जहां पर अपडेटेड क्वेश्चन आएगा वहां पर मैं आपको बताऊंगा। अब कहता है इस बार दो बैटल टैंक्स हैं, दो युद्धपोत हैं, एक ही बिंदु से चलना शुरू करते हैं। टैंक ए, ए का नाम है टैंक ए और एक का नाम है टैंक बी। टैंक ए और टैंक बी, टैंक बी यहां से चलना शुरू करेगा। एक ही पॉइंट से ये लोग चलना शुरू करते हैं, ठीक है। तो आइए चलिए देखते हैं कि मान लीजिए मैंने यहां पर बना लिया, ये एक पॉइंट है, यहीं पर है टैंक ए और टैंक बी, ठीक है, दोनों के दोनों पॉइंट यहीं पर। तो ध्यान से आप मेरे को देखते चलना, इस हाथ को देखते चलना, कैसे कैसे डायग्राम बनते चले जाएंगे, थ्योरी को पढ़ते चलिएगा। पॉइंट ए, चलिए tank A travel 12 metre kilometre toward south, तो पहले ए चल रहा है, तो ये देखिए ये साउथ की ओर ट्रेवल कर गया, ठीक है, जितना मीटर दिया गया है ऐसे आप बना दीजिए। फिर इसके बाद अगली लाइन कहता है अब लेफ्ट टर्न हो जाओ और 7 मीटर जाइए, तो ये लेफ्ट हो गया, 7 मीटर गया। देन इसके बाद देन स्टॉप। चलिए अब टैंक बी, तो चलिए टैंक ए चलते चलते यहां पर आ गया दोस्तों। अब टैंक बी की बारी, तो टैंक बी कहता है कि भाई 7 किलोमीटर आप साउथ की ओर जाइए, ठीक है भाई। टैंक बी अब ट्रेवल करेगा 7, तो देखिए ध्यान से टैंक बी ट्रेवल करेगा, तो इसको अगर हम एक दूसरा इंक ले लें तो और अच्छे से क्लियर भी रहे। तो यहीं से ये देखो एक ही पॉइंट से बोला था, अब दोनों साउथ की ओर जा रहे हैं भाई, ये बारह चला गया, अब इसी को बोलता है सात ले जाओ, तो ले जा रहे हैं भाई सात, ठीक है। तो ऐसे साउथ में ही ये ट्रेवल करेगा, मान लीजिए इतना पॉइंट ले लेते हैं सात। अब टैंक बी ट्रेवल कर रहा है, इसके बाद कहता है कि अब वेस्ट डायरेक्शन में मुड़ जाओ और नौ जाओ। तो भाई सबको पता है भाई हर पॉइंट पर ध्यान रखिएगा, ईस्ट वेस्ट कभी नहीं बदलेगा, यही रहेगा। तो वेस्ट हो जाएगा इधर और कितना हो जाएगा ये नाइन। और कुछ है क्या? कहता है कि अब लेफ्ट मुड़कर पांच चले जाओ, तो इसका फेस है पश्चिम, तो राइट और लेफ्ट, लेफ्ट मुड़कर पांच, तो देखो बारह मीटर में हम सात आ गए हैं, तो ये डिस्टेंस कितना होगा बच्चों, ये डिस्टेंस हो जाएगा पांच, सात पांच बारह, और पांच मुझे जाना ही है, तो मैं बिल्कुल यहीं पर सामने आके रुक जाऊंगा। ये है पांच और ये है टैंक बी। बड़ा सिंपल सा डायग्राम, बहुत ही सिंपल सा डायग्राम, कुछ भी नहीं है, बस पॉइंट को पढ़ते जाइए, डायग्राम बनाते जाइए। क्लियर दिख रहा है टैंक ए यहां है, टैंक बी यहां है। क्वेश्चन पढ़ लीजिए, टैंक बी के अकॉर्डिंग टैंक ए कहां है? कहता है बी के अकॉर्डिंग देखिए टैंक ए कहां है। तो बी के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो बी के अकॉर्डिंग टैंक ए कौन से डायरेक्शन में दिख रहा है, तो हम बोलेंगे ईस्ट में दिख रहा है। भाई बी से देखिए ईस्ट में दिख रहा है, और ये पूरा डिस्टेंस तो यहां से यहां तक हो जाएगा, ये नाइन है तो ये नाइन, तो नौ और सात आप जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा सोलह। तो बड़ा सिंपल सा आंसर सोलह ईस्ट। तो ये रहा आपका क्वेश्चन, ठीक है, प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चन। तो ध्यान रखिए थ्योरी अगर लेंदी है तो वहां भी घबराने की जरूरत नहीं है दोस्तों। देखिए कैसे कैसे बोलता गया, बनाते चले गए, बस हर डायरेक्शन का लेफ्ट राइट क्लियर हो। चार से पांच बार ऐसे डायग्राम बनाइए और लिख लिख कर लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट की प्रैक्टिस कीजिए, तो बड़ी आसानी से लेफ्ट राइट की प्रैक्टिस हो जाएगी। आइए देखते हैं अगले क्वेश्चन में अब किस बारे में बात हो रही है। एक कोई साइकिलिस्ट है, ठीक है, साइकिल चलाने वाला है एक, एक साइकिल सवार आठ किलोमीटर ईस्ट की ओर चलता है, ठीक है। A cyclist goes to eight kilometre east then turn to his left. तो देखो ईस्ट की ओर गया, लेफ्ट पता हो तो बड़ी आसानी से मुड़ जाओगे, ठीक है। इसके बाद वह लेफ्ट की ओर टर्न हो जाता है, सेवन किलोमीटर ट्रेवल करता है, फिर ईस्ट की ओर टर्न करता है, टेन किलोमीटर ट्रेवल करता है, फिर साउथ की ओर जाता है सेवन किलोमीटर। अब वो स्टार्टिंग पॉइंट से कहां है, ये भी प्रीवियस ईयर ही क्वेश्चन है दोस्तों। तो आइए जैसा जैसा वो साइकिल चला रहा है हम लोग भी ट्रेवल करते चलते हैं। तो मान लीजिए ये है भाई स्टार्टिंग पॉइंट, तो ध्यान रखिएगा जब कभी भी आप ट्रेवल करते हो तो ऐसा पॉइंट बना लिया कीजिए ताकि हमें पता रहे कि हम चल कहां से रहे हैं, ठीक। चलिए आइए, तो कहता है कि भाई ईस्ट डायरेक्शन में चलिए, तो ये होता है ईस्ट डायरेक्शन और इस पर लिख दीजिए आठ। ओके, कहता है कि अब लेफ्ट टर्न हो जाइए, तो लेफ्ट टॉप की तरफ रहेगा सात, तो ये हो जाएगा सात।
कहता है कि अब ईस्ट की ओर 10 चले जाइए, तो ईस्ट की ओर 10, तो थोड़ा सा इसको और स्पेस ले लेते हैं दोस्तों, यहां पे रख लेते हैं, तो ये हो जाए 8, ठीक है, थोड़ा सा स्पेस ले लिया गया, ये हो गया दोस्तों 7। इसके बाद कहता है ईस्ट की ओर टर्न कर जाओ और 10, तो ईस्ट इधर 10। उसके बाद साउथ की ओर आप 7 चले जाओ, तो साउथ ये होता है 7। और कुछ चलना है भाई। अब वह अपनी प्रारंभिक स्थिति से कहां है, तो ये रहा भाई प्रारंभिक स्थिति। प्रारंभिक स्थिति से वो कौन सी दिशा में दिख रहा है, तो वो ईस्ट में दिख रहा है। और ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस इक्विवेलेंट होगा 10, तो 10 और 8 कितना, 18। तो 18 ईस्ट देखिए दिख रहा है, टिक कर दीजिए। ठीक है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, बस इसमें आपको कुछ नहीं, डायरेक्शन बना देना है, डायरेक्शन के अकॉर्डिंग एक डायग्राम बना देना है, डायग्राम के बनते ही पूरा का पूरा आंसर आपको दिखने लगेगा। ठीक, आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, अगेन देखो इस पॉइंट, इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में खूब पूछे गए। ये 2017 या 18, 17-18 के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लिए गए हैं। तो ऐसे पॉइंट ज्यादा मिले थे वहां पर कि दो पॉइंट हैं, दो पर्सन्स हैं, दो कारीगर हैं, एक ही पॉइंट से ट्रेवल कर रहे हैं, फिर वो दोनों के बीच की डिस्टेंस कहां है, किस दिशा में है, ऐसे क्वेश्चंस ज्यादा पूछ रहे हैं। तो चलिए आइए, कहता है कि दो कारीगर हैं, दो वर्कमैन, ठीक है, दो पर्सन है, एक का नाम है एल और एक का नाम है एम, एक ही पॉइंट पर है दोनों लोग, एक ही बिंदु से चलना प्रारंभ करते हैं। एल जो है 25 मीटर ईस्ट की ओर जाएगा और फिर लेफ्ट टर्न हो जाएगा, 15 मीटर जाएगा उसी समय। तो चलिए पहले एल को एक एक करके ट्रेवल करा लेते हैं, पहले एल को ट्रेवल कराते हैं, ठीक है, वो ईस्ट की ओर जाएगा तो ऐसे मान लेते हैं यहां पर इसी पॉइंट पर है एल और एम। तो पहले एल को ट्रेवल करा लेते हैं कि तुम भाई 25 मीटर ईस्ट की ओर जाओ, तो ये हो गया 25 मीटर ईस्ट की ओर, ठीक। अब कहता है कि टर्न हो जाओ, लेफ्ट टर्न हो जाओ और 15 मीटर जाओ। तो भाई जब फेस ईस्ट में होता है तो लेफ्ट इधर, तो लेफ्ट में 15, तो यहां पर आके चलते चलते पहुंच गए एल। अब जब एम को हम ट्रेवल कराएंगे तो एक दूसरा कलर ले लेते हैं इसके लिए। तो आइए एल हो गया, अब एम की बारी। उसी समय एम 18 मीटर साउथ की ओर जाएगा, फिर राइट टर्न होगा, 17 मीटर चलेगा, फिर नॉर्थ की ओर टर्न करके 33 मीटर चलता है बस। तो चलिए आइए एम को ट्रेवल कराते हैं अब। तो कहता है भाई 18 मीटर साउथ में चले जाइए, तो 18 मीटर साउथ, तो ये साउथ इधर होगा, ये हो गया भाई 18 मीटर, ठीक। अब इसके बाद कहता है कि अब तुम राइट टर्न हो जाओ, तो जब फेस साउथ में होता है तो राइट इधर होगा, तो राइट टर्न होकर कहता है कि 17 मीटर आप चले जाइए, यहां तक ले लेते हैं 17 मीटर, तो यहां तक बिल्कुल दिख रहा है, दिल को आ रहा है। चलिए कहता है कि अब नॉर्थ की ओर चलिए, और कितना 33, ठीक है, नॉर्थ की ओर जाना है 33। अब ध्यान से सभी लोग देखिए, नॉर्थ, ये नॉर्थ 33 और 33, तो जरा इनको आप कैलकुलेट करो, ये हो जाए 15 और ये हो जाए 18, तो 18 और 15 कितना होगा दोस्तों, 18 और 15 होगा 33, और मुझे 33 ही जाना है, और मुझे 33 ही जाना है। तो जब मैं यहां से 33 जाऊंगा तो जरा सभी लोग बताइए, सभी स्टूडेंट्स ध्यान दीजिए, ये जो आ गया पॉइंट एम, तो ये दोनों एक कतार में एक स्ट्रेट में होंगे कि नहीं होंगे? भाई बिल्कुल होंगे, ठीक, बिल्कुल होंगे। तो आइए क्वेश्चन में कहता है एल के अकॉर्डिंग एम कहां है, where is M with respect to L, तो हमें एल से देखना है। तो जब आप एल से देखेंगे तो एल के अकॉर्डिंग कहलाएगा वेस्ट, पश्चिम में। अब इन्हीं दोनों में कोई एक आंसर बनेगा, ईस्ट वाला तो होगा ही नहीं। अब ये टोटल कर लो, तो जरा देखिए ये 25 है तो यहां से लेके यहां तक 25, और ये 17 है तो यहां से लेके यहां तक 17, तो ये 17 और ये 25, तो हो जाएगा कितना दोस्तों, ईस्ट में 42। बड़ा ही सिंपल सा ये भी एक क्वेश्चन हुआ कंप्लीट। तो देखिए बड़ा आसान है, मैंने क्या कहा, हर बार यही कहा कि थ्योरी पढ़कर जो बच्चा ऐसा डायरेक्शन बना लेगा 70 से 80% क्वेश्चन उसका कंप्लीट हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर आपके, तो अच्छे से पहले इसको रीड कर लेते हैं अगेन। चलिए देखते हैं ये जो क्वेश्चन है, चलिए ये क्वेश्चन सेम टू सेम है, ठीक है, तो ये क्वेश्चन सेम और रिपीट हो गया। आगे बढ़ते हैं, तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर, ठीक है, अगला क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर। तो आइए इसको रीड कर लेते हैं। कोई सेल्समैन है, एक विक्रेता अपनी नौकरी पर जाने के लिए 3 किलोमीटर वेस्ट डायरेक्शन पर चलता है। तो पहले जो जो पॉइंट दिया गया है एक बार अच्छे से रीड कर लेते हैं दोस्तों। कोई सेल्समैन है, ठीक है, 3 किलोमीटर वेस्ट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है। फिर कहता है कि भाई साउथ की तरफ, दक्षिण की तरफ मुड़ जाओ और 4 किलोमीटर थोड़ा और चलो। इसके बाद कहता है कि वेस्ट की तरफ आप टर्न हो जाइए और 5 किलोमीटर और चलिए। लास्ट पॉइंट, अब कहता है अपने राइट साइड टर्न कर जाइए और 4 किलोमीटर चलकर स्टॉप।
और स्टार्टिंग पॉइंट से आप कहां हैं, स्टार्टिंग पॉइंट से आप कहां हैं। तो पूरे थ्योरी को अच्छे से रीड कर लेना है और दोस्तों प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी तो आप थ्योरी को रीड करते करते डायग्राम बनाते चले जाएंगे। ठीक है, चलिए आइए तो बनाते हैं। सबसे पहले मैं वेस्ट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा हूं, तो मान लीजिए कि भाई स्टार्टिंग पॉइंट, तो मैंने क्या कहा, कभी भी स्टार्टिंग पॉइंट जहां से आप चलते हैं ऐसे आप बना लीजिए, तो यहां से आपको पता रहेगा कि भाई ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है। चलिए अब कहता है कि भाई थ्री किलोमीटर ट्रेवल कर जाइए वेस्ट में, तो ये होता है भाई वेस्ट डायरेक्शन और थ्री किलोमीटर हम ट्रेवल कर चुके हैं। इसके बाद कहता है आप साउथ में टर्न हो जाओ और फोर, तो साउथ होता है ये, तो साउथ में टर्न हो गए और फोर। अब इसके बाद कहता है फिर से वेस्ट में हो जाओ पांच, तो लो भाई ठीक है वेस्ट इधर ही होगा और वेस्ट में फिर से हम चले गए पांच, ठीक। देन इसके बाद कहता है कि अब आप राइट टर्न करो और फोर किलोमीटर चलो, तो राइट टर्न, तो इसका राइट टर्न होता है ये और फोर हो जाएगा यहीं पर, देन स्टॉप, देन स्टॉप. अब कहता है स्टार्टिंग पॉइंट सर जरा देखिए, ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट, तो क्लियर कट स्टार्टिंग पॉइंट ये रहा, एंड पॉइंट ये रहा, तो सभी स्टूडेंट्स का आंसर बिल्कुल इसमें बन रहा होगा। तो कुछ भी नहीं है दोस्तों, बड़ा ही सिंपल सा जवाब है इसका कि स्टार्टिंग पॉइंट से वो वेस्ट की तरफ है और ये पूरा जो डिस्टेंस होगा ये पांच और तीन आठ, तो आठ वेस्ट। ये बड़ा सिंपल सा आंसर, कोई मैच हुआ आठ वेस्ट। हम्म, तो कई बार जल्दीबाजी में दो सेम सेम दिखते हैं, ठीक, तो आठ के साथ वेस्ट भी टैली करना है, इतना स्पीड नहीं रहना कि दो ऑप्शन देखिए सेम सेम है उसमें दिशाएं अलग हैं। तो स्पीड तो बहुत जरूरी है, लेकिन स्पीड के साथ साथ थोड़ा सा कॉमन सेंस भी रखिएगा कि भाई टोटल नजर आया। आठ को देख के इस पे गलती से अगर टिक लगा लेते हैं तो जो एक नंबर आसानी से मिलने वाला था वो भी जा चुका था। तो पूरा पूरा देखना है भाई आठ वेस्ट। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन फिर से देखिए इसी कॉन्सेप्ट पर है, रीड कर लेते हैं, अच्छे से समझ लेते हैं। दो बसें डिपो एक ही पॉइंट पर है, अगेन वही कॉन्सेप्ट, तो दो बसें डिपो एक ही पॉइंट से चलना शुरू करता है, दो बस हैं तो बस ए नंबर 27 किलोमीटर पहले वेस्ट की तरफ जाएगा, फिर वह राइट साइड टर्न लेगा और 43 किलोमीटर टर्न करेगा, बस ही इतना चला गया। चलिए तो एक एक करके बना लेते हैं दोस्तों। पहले हम बस ए को ट्रेवल करा लेते हैं, फिर उसके बाद बस बी को जैसा जैसा बोला होगा वैसे ट्रेवल कराएंगे, ठीक है। चलिए आइए, चलिए मान लेते हैं भाई यहीं पर पॉइंट, यहीं पर पॉइंट मान लेते हैं ए और बी। तो सबसे पहले ट्रेवल कराते हैं ए को, तो चलिए ट्रेवल कराइए। बस ए जो है 27 किलोमीटर वेस्ट डायरेक्शन की तरफ, तो वेस्ट डायरेक्शन ये रहा 27 ऐसे यहां पर लिख दीजिए, ठीक। तो ध्यान रखिएगा जितना जितना चलता जा रहा है उसको उस लाइन पर लिखते चलिएगा, यह भी काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट रहेगा। चलिए, कहता है कि भाई ये हो गया, अब राइट साइड टर्न हो जाओ, अब 43, तो इसका राइट साइड होता है ये, तो राइट साइड टर्न हो गए और 43, और चलना है क्या बस ए को, बस स्टॉप। तो बस ए चलते चलते यहां आ गया। अब बस बी के लिए एक दूसरा कलर का इस्तेमाल कर लेते हैं बस बी के लिए। तो आइए अब चलना शुरू करेंगे बस बी 19 किलोमीटर नॉर्थ की तरफ। तो देखिए ये पूरा मैंने 43 बना दिया, तो अब बस बी तो 19 अगर बोल रहा है तो थोड़ा स्मॉल ही रखिए इसको, ठीक है, फर्क नजर आना चाहिए 43 वाली लाइन और 19 वाली लाइन। चलिए, कहता है कि भाई ये हो गया। अब इसके बाद कहता है वेस्ट की ओर टर्न कर जाओ और 61 जाओ, वेस्ट की ओर 61 जाओ। तो भाई वेस्ट तो इधर ही होगा। चलिए यहां तक दिख पा रहा है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों ये पूरा का पूरा है आपका 61, 61, ठीक है, 61। अब इसके बाद हमने 61 चले गए। अब कहते हैं राइट टर्न हो जाओ, 24 जाओ, राइट टर्न हो जाओ और 24 जाओ। तो राइट टर्न इसके ऊपर ही जाने वाले हैं, इसके ऊपर ही जाने वाले हैं। बस ए के अकॉर्डिंग फिर हमें देखना है बस बी कहां है। चलिए अब यहां पर ये डायग्राम, तो दोस्तों ध्यान रखिए हम यहां से ऊपर ही जा रहे हैं, ये पॉइंट, ठीक है, ये पॉइंट आप समझे रहना, ऊपर की तरफ ही जा रहे हैं। और कितने मीटर हमें जाना है दोस्तों, 24, 24, ठीक है दोस्तों। तो ये आ गया भाई बस बी, ये आ गया बस बी। तो पूरा डायग्राम आपके सामने है, बस थोड़ा सा स्पेस की वजह से मैंने लोकेट किया। अब कहता है बस ए के अकॉर्डिंग बस बी कहां है, बस ए के अकॉर्डिंग बस बी कहां है। तो बस ए के अकॉर्डिंग बस बी कहां है ये हमें देखना है। तो सबसे पहले यहां से आप मैच कीजिए, ठीक है, यहां से आप मैच कीजिए कि ये वाली जो लाइन बची हुई है ये डिस्टेंस कितना है, ये डिस्टेंस कितना है। तो अगर मैं 24 और इस 19 को जोड़ता हूं तो 9 4 13, 43 ही आ जाएगा, 43 ही आ जाएगा। इसलिए जो 24 चला है वो यहीं तक होगा, ये 24 और यहां से यहां तक 19, तो 43 और 43 मेंटेन, दोनों बराबरी पर होंगे, दोनों बराबरी पर होंगे। तो एक से दो बार अच्छे से देखिएगा, स्पेस की वजह से एक्सप्लेन कर रहा हूं दोस्तों, बट यहां तक पूरा क्लियर दिखाई दे रहा है, ठीक है। चलिए, तो एकदम यहीं पर हैं ये दोनों लोग। तो कहता है ए के अकॉर्डिंग देखो, तो ए के अकॉर्डिंग अगर हम देखेंगे तो वेस्ट में है, ठीक है, वेस्ट में, तो ईस्ट वाला तो आंसर होगा ही नहीं। तो ए के अकॉर्डिंग वेस्ट में है और ये पूरा डिस्टेंस है इकसठ, 61, और ये डिस्टेंस है आपका अगर 27, 27।
तो ये जो बचा हुआ पोर्शन होगा दोस्तों, तो वो होगा तो वेस्ट वाला, 88 तो होगा नहीं, 34। तो ये वाला जो पोर्शन हमारा बचा, ये बचा 34। तो ए के अकॉर्डिंग वेस्ट में 34। तो बिल्कुल अभी हम ऐसे क्वेश्चंस बनाए हैं तो ये भी बिल्कुल आसानी से बन जाएगा, कुछ नहीं है, एक ही पॉइंट से दो बस को दो अलग-अलग दिशाओं पर इस तरीके से भेजा जा रहा है। चलिए यहां तक हो गया दोस्तों, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर। एक पक्षी, a bird start from its nest and fly 3 kilometre north, the turn west and fly 4 kilometre. तो आसानी से आप पढ़ते चले जाइए दोस्तों। एक पक्षी अपने घोंसले से उड़ना प्रारंभ करता है उत्तर की ओर 3 किलोमीटर, नॉर्थ डायरेक्शन में 3 जाता है, फिर वेस्ट में टर्न होकर 4, फिर इसके बाद साउथ में वो टर्न कर जाएगा और 11 किलोमीटर, फिर उसके बाद वो लेफ्ट टर्न हो जाएगा 4 किलोमीटर। कहता है कि घोंसले से उसकी स्थिति क्या है, ठीक है, तो उसका जो नेक्स्ट है वो स्टार्टिंग पॉइंट है, स्टार्टिंग पॉइंट क्या हो जाएगा उसका नेक्स्ट। तो चलिए आइए देखते हैं, बनाते हैं इस क्वेश्चन को। तो एक पक्षी अपने घोंसले से उड़ना प्रारंभ करता, उत्तर की ओर जाएगा। तो मान लीजिए कि भाई ये है स्टार्टिंग पॉइंट, थोड़ा सा और नीचे ले लेता हूं, स्पेस फिर घट जाता है, थोड़ा सा यहां पर बनाते हैं। चलिए अब कहता है कि भाई नॉर्थ की तरफ आप 3 किलोमीटर चले जाइए, तो नॉर्थ की तरफ 3 किलोमीटर ये चलता हुआ यहां पहुंच गया। कहता है कि अब वेस्ट डायरेक्शन की ओर टर्न हो जाइए और 4 किलोमीटर, तो वेस्ट डायरेक्शन ये रहा और 4 किलोमीटर, ठीक। अब इसके बाद कहता है कि साउथ की ओर टर्न हो जाइए 11, तो दोस्तों साउथ तो इधर ही होता है, ये हो गया 11 इतना। इसके बाद अगला नंबर पढ़िए, कहता है लेफ्ट टर्न हो जाइए और 4 फिर जाइए, तो दोस्तों बिल्कुल राइट इधर होगा, लेफ्ट इधर ही होगा, तो ये लेफ्ट हो गया 4। बड़ा सिंपल सा डायग्राम। कहता है कि घोंसले से अब वह स्थिति बताइए, तो भाई स्टार्टिंग पॉइंट से, स्टार्टिंग पॉइंट से वो तो साउथ पर है, स्टार्टिंग पॉइंट से साउथ पर है, और ये डिस्टेंस पूछा जा रहा है, तो ये डिस्टेंस कितना होगा दोस्तों, इसी के इक्विवेलेंट, तो कितना और जोड़ दिया जाए 8, तो दक्षिण में 8, तो साउथ और 8, तो 8 दो वाले हैं, तो अच्छे से ध्यान से भाई साउथ वाला टिक लगाना है। तो ये बन गया इस क्वेश्चन का आंसर।
तो दोस्तों इसी तरीके से आपको क्वेश्चन बनाते हुए चले जाना है। तो ध्यान रखिए इसमें हमें स्पीड बनाना है कि एग्जाम में अगर डायरेक्शन डिस्टेंस का क्वेश्चन आया तो स्पीड के साथ सॉल्व करना है और वन मार्क्स हमें गेन भी करना है। वन से टू मार्क्स के क्वेश्चंस यहां से बनेंगे। तो स्पीड के साथ साथ ध्यान रखिएगा हमें एक नंबर हर हाल में लाना है। अब ये रहा शेडो के कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन।